भगवान श्री कृष्ण ने जब माता देव की और पिता वसुदेव को कंस के चंगू से चुड़ाने गए तब उनकी उम्र 14 वर्ष थी उनकी माता ने उनसे पूछा कि बिटा तुम तो भगवान हो तो तुम हमें पहले ही कंस के चंगू से चुड़ा सकते थे तनी देर क्यों कर दी तो कृष्ण जी ने कहा माता क्या पिछले जनम में आपने मुझे 14 वर्ष का वनवास नहीं दिया था माता है रहान रही बुलिए क्या खे रहे हैं आप तब क्रिश्ण जी ने बताया कि पिछले जनम में मैं राम था और आप थी माता केकई और आप ही ने मुझे 14 वर्ष का वनवास दिया था और कर्म फल से कोई नहीं बच सकता माता इसलिए आपको 14 साल का ये दुख सहना पड़ा तब शरिचकित होते हो माता ने पूचा तो फिर यशोदा पिछले जनम में कौन थी क्रिश्ण जी ने बताया वो थी माता कोशल्या जो 14 साल तक अपने पुत्र से अलग रही थी उन्होंने उस दुख को साहता इसलिए इस जन्म में 14 साल मैं उनके पास रहा और मेरे साथ रहने का माता और पुत्र के प्रेम का सुकुने मिला क्याने का मातलब यह है कि कर्म फल से ना उस यूग में कोई बचा था ना आज कोई बचेगा खुद भगवान भी कर्म फल से नहीं बच सकते इसलिए अपने हर एक कर्म को बहुत सोच समझ कर कीजे क्योंकि जिसके भी खिलाफ आप कुछ गलत कर है उससे आपकी शत्रता कुछ समय है या शायद एक जनम की है लेकिन उसके साथ कुछ गलत करके आप अपने कई जनम विगार सकते हैं